नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि Gland Packing का यूज क्यों Centrifugal Pump में किया जाता है, इसको पंप के किस पार्ट में लगाया जाता है और Gland Packing कौन-कौन से मटेरियल की बनी होती है और इसको लगाते समय हमको किन-किन बातों को ध्यान में रखना है। और दोस्तों अगर आपको Gland Packing के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता तो इसको मंगवाते समय हमको सप्लायर को कौन-कौन सी बातें बतानी है ताकि वो हमको सही Gland Packing रिकमेंड कर सके। तो दोस्तों अगर आपको आज का टॉपिक अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, 500 लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि Gland Packing का यूज क्यों Centrifugal Pump में किया जाता है। दोस्तों Gland Packing का यूज किया जाता है Centrifugal Pump में लिक्विड की सीलिंग के लिए, यानी जो लिक्विड केसिंग के अंदर है वो शाफ्ट के रास्ते बाहर ना गिरे, उसकी सीलिंग के लिए Gland Packing का यूज किया जाता है। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, जो केसिंग के अंदर ब्लू कलर का लिक्विड है वो शाफ्ट के रास्ते यानी इंपेलर के पीछे से शाफ्ट के रास्ते बाहर ना गिरे तो उसकी सीलिंग के लिए हम यहाँ पे Gland Packing का यूज कर रहे हैं। इसकी जगह पे हम मैकेनिकल सील का भी यूज कर सकते हैं, मगर आज हम बात कर रहे हैं Gland Packing की। तो अभी हम देखेंगे कि Gland Packing को Centrifugal Pump के कौन से पार्ट में लगाया जाता है। Gland Packing को Centrifugal Pump में स्टफिंग बॉक्स में लगाया जाता है और स्टफिंग बॉक्स में एक ग्लैंड हाउसिंग बनी होती है जिसको हम ग्लैंड का घर भी बोलते हैं, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। तो यहां पे Gland Packing को लगाया जाता है और ये जो ग्लैंड हाउसिंग का साइज होता है ये भी Gland Packing के अकॉर्डिंग ही रखा जाता है। तो यहां पे Gland Packing को एक पुशर यानी ग्लैंड पुशर या फिर इसको ग्लैंड फॉलोअर्स भी बोलते हैं, उसके द्वारा इसको यहां पे टाइट किया जाता है। तो दोस्तों अभी हम देखेंगे कि Gland Packing कौन-कौन से मटेरियल में आती हैं। Gland Packing आपको graphite, PTFE, pure PTFE, carbon plus graphite combination, PTFE with graphite combination और डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में आती हैं। तो अगर दोस्तों आपको Gland Packing के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं है तो आपको सप्लायर को ये पांच चीजें बतानी पड़ेंगी जिससे वो आपको एक अच्छी Gland Packing रिकमेंड करेगा। सबसे पहले तो आपको जो फ्लूइड आप पंप कर रहे हैं उसका वो आपकी पीएच वैल्यू है उसको बतानी पड़ेगी। नंबर सेकंड, उस फ्लूइड का टेम्परेचर आपको बताना पड़ेगा। नंबर थ्री, पंप कितने प्रेशर पे चलता है वो आपको बताना पड़ेगा। नंबर फोर्थ, शाफ्ट की स्पीड और number fifth, dimension of stuffing box. तो ये पांच चीजें अगर आप उसको बताएंगे तो वो आपको एक अच्छी Gland Packing रिकमेंड कर सकता है। नंबर फिफ्थ है दोस्तों इंस्टॉलेशन, यानी Gland Packing को हमको इंस्टॉल कैसे करना है। इंस्टॉल करते समय दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जितनी भी ओल्ड Gland Packing है उसको आपको अच्छे से रिमूव करना है। नंबर दो, आपको स्लीव चेक करनी है कि स्लीव आपकी वियर आउट तो नहीं है। अगर स्लीव आपकी डैमेज है तो आपको स्लीव चेंज करनी पड़ेगी। अभी अगर आपको Gland Packing का साइज नहीं पता तो आपको क्या करना है, जो स्लीव है उसका ओडी साइज मेजर करना है और जो ग्लैंड हाउसिंग है उसका आईडी मेजर करना है। मान लीजिए आईडी है 50 और स्लीव का ओडी है 30, तो आ गया इसका जो माइनस करके इसमें आएगा 20, तो 20 का हाफ कितना होता है 10 mm, यानी उसमें 10 mm की Gland Packing लगेगी। तो अभी आपको क्या करना है, Gland Packing को स्लीव के सरकमफ्रेंस पे रख के एक पीस कट कर लेना है 45 डिग्री पे। आप स्ट्रेट कट भी कर सकते हैं, 45 डिग्री पे कट करेंगे तो वो ज्यादा बेटर है। इसके बाद आपको ये Gland Packing का पहला पीस ग्लैंड हाउसिंग में लगाना है। जो दूसरा पीस आप कट करेंगे उसका जो ज्वाइंट होगा उसके ऑपोजिट 90 डिग्री पे रखना है। तो ऐसे जितने भी पीसेस आप इसमें लगाएंगे उनके जो ज्वाइंट होंगे उससे ऑपोजिट डायरेक्शन में रखते जाना है। इसके बाद आपने ग्लैंड फॉलोअर को लगाना है और इसको लिमिटेड टाइट करना है, ओवर टाइट नहीं करना। अगर आप इसको ओवर टाइट करोगे तो आपकी शाफ्ट जो है पंप की वो जाम हो जाएगी और Gland Packing ज्यादा फ्रिक्शन के कारण बर्न हो जाएगी। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। Gland Packing जो होती है वो 100% सीलिंग में नहीं आती। अगर आपको 100% सीलिंग चाहिए तो वहां पे मैकेनिकल सील का यूज किया जाता है। Gland Packing में पंप के कुछ रनिंग टाइम के बाद में ड्रॉप लीकेज शुरू हो जाती है, तो इस पुशर को टाइट करने के बाद उस लीकेज को थोड़ी देर के लिए फिर प्रिवेंट किया जाता है, मगर ये 100% सीलिंग सोल्यूशन नहीं है। तो अभी दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए एक क्वेश्चन है कि अगर आपको पंप किसी केमिकल ट्रांसफर के लिए लगाना हो तो आपको मैकेनिकल सील ऑप्शन में जाना चाहिए या फिर Gland Packing में। तो आप अपना आंसर नीचे comment करके बता सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.